आज हमारा मैंस का 4th पर्ट श्कार्ट होने वाला है तो आप क्या करें कि 3rd part आज आपको लेट्स राट 3 पुरी है देख रहें ओके, let's start तो इसमें आपको 1st portion बोल रहा है and the following क्यानि, simply आपको given है numbers divided है table में आपको क्या करना है हुने, plus करना है आप करें, 8 plus 4 तो 12 जाएगा 1 केरी और 2 नीचे आपको plus करते तो आता है I hope so, 9 plus 7 9 plus 7 करें के कितना है आप 9 plus 1 कितना है 10 10 plus 7, 17 1 केरी, 7 नीचे 3 plus 2, 5 plus 1, 6 चेक रहे हैं किया आपको फिर next क्या है 0 plus 1, 1 8 plus 9, कितना होगा 17, 1 केरी, 7 नीचे 4 plus 3, और यह इए इसना हो जाएगा, 8 आपको plus आता है, इसके में डिकेर नहीं बतारे को पिर अगर आपको एक कोशिट में दिकल चाहते है तो आप जो अकसर पे ढूट सकते हैं यह A, B है, आपको Q क्या करना है, C V E F यह इनी लोग चापा आचो आपके Q कोशिट में चीके पर क्या में 2, पर क्या है Read and to solve following word problems आपको word problems ही यह जोगी Q क्या बहुद बहुद उज़वाद एज़वाद है और नम्बर एच्छिट 256 तो आपको इक नंबर बोला क्या रहे, कौंसा? 256, जो इतना है 594 जादा है, छीक है? तो आपको होता रहे, इसे इंका स्यादा है, जो इतना होगा बोला क्या नंबर? 1 और जादा रहे तो वो क्या निम्ट है तो क्या करेंगे अप़े सिंपले ब्स करतें 1 ब्स रिखना हो जाएगा 2 तो आपको यहाँ पर धिया करना है plus लिखना है तो आपको पैदे ही खाएगा रखर फिर यहाँ वर बेज्ट ब्स करतो 4 प्लस 6 कितना हो जाएगा 10, 9 plus 5 शिकना हो जाएगा 15, ठीके यह आपको बन जाएगा, ठीके, 5 plus 2, 5, 6, 7 और ये 8, answer is 8, 15, next word problem क्या है, In an election, there were 2 candidates, election आपको पता है, ठीके, चुनाओ, उसमें 2 candidates, तो नेता खड़ते, one candidate got 390 votes, एक नेता को 390 votes, ठीके, 390 votes मिलें, other candidate got 387 votes, यानी, दूसरा जो नेता खड़ा था, उसको 387 votes मिलें, How many votes are called, in all, in all code आपको, all code आया, इक मिल्स आपको plus भी करें, Total आपको पता लाने, इतने votes हो, ठीके, votes सा आपको भी सुनाए, इतने आपको, तो votes, अब आपको क्या करना पड़ेगा, 387 और 390, क्या करें कि तो लों को, plus 7, तो सिंप्ली आपको पड़ेगा, 7 और 9 से, तो क्या आजाएगो, 1, 6, 16, 8, 9, plus 1, 10, 1 क्या ही, प्लियों नूछे, 3 plus 3, 6, plus 1, 7, 760 इस यो, आज़ेगा, next question, there are 344 students in class 1, चीके, किते है, 344, जसे आप 1st class, 2nd class में पढ़ते हो, अभी आप 3rd class में आए हो, तो यहाँ आपको example क्या दिया है, कि अगर 1st class में 344 students है, चीके, 2nd class में 187 students है, आपको समझभा है, पिर, how many students are there in both the school, आपको क्या करना है, बता रहा है कि दोनों को मिलाकर total कितने है, how many आया, तो इसका में प्लास ही होता है, तो यह आपको यह example कैसे data development के लिए में, चीके, यह कुछ अलग से नहीं किया है आपको example, तो आपको अच्छे लिए कि math का use कितना साज़ जगा पर data ने हो रहा है, है ना, आप हरोस यह सब कुछ भी आपको पहसे ने रहे दिये का, आपको 10 के, 2 notes दे लिए का, आप क्या को होगे, उनको total बताने के लिए, आपको यह आपको बहुत भी important lesson है, यह आपको बहुत कामन है, चीके, तो next question यह पो क्या करना है, यह पो क्या करना है, यह पो क्या करना है, add करें, simply as to add, क्या हो जाएगा, 4 plus 7, 11, 1 carry 1, नीचे, 8 plus 4 गिता होता है, 12 गिता है, और 12 plus 1, जो carry वारा बल्यों स्पाइट गिता हो जाएगा, 30, तो put 1 in carry, 3 दिलो, ओके, 3 plus 1, 3 plus 1, 4 हो गया, और उनको carry उसा 5, यह आपको यह आपको नहीं दिया है, आपको यह बनाना पढ़ेगा, चीके, पिर ली वाला क्या है, राजेश has 236 peanuts, ठीके, राजेश के पास 236 peanuts है, रोहिद के पास 175 peanuts है, हाव मैंने peanuts are there altogether, peanuts अन्यों ना, तो यह दुनों को आपका पड़ेगा, तोटल मतला आना है कि टोटल फो पर लेगी ती नी, तोब क्या करेंगी, दुरों रंबर्स को एड़ करेंगी, सिंपली, 6 प्लस 5 उपना होगा, 11, पुट्ट वन इंकरी, वन नुट, पिक है, 3 प्लस 7, 10, 10 के उपर पर प्लस 1 का टो, 11, वन उपर कैरी में, वन नीचे, 2 प्लस 1, 3, 3 प्लस 1, 4, आंसर इस, 411 पीन, यानि राजेश और दोलों के पिनेट्स रिलाबकर, 411 पीन, तो आई पोब कि आपके एक सेक्स कतब हो गई है, आपके उसके एक समझ में भी आगए होगी, तो बढ़ती है सेक्स्टें कि वटा लगई हो!